हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको पॉईजन आईवी ये 1992 की एक ड्रामा थ्रिलर मुवी को एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ इस मुवी में एक टीनेज लड़की जो बहुत ही अकेली होती है उसके एक फ्रेंड बनती है इस लड़की की फैमिली में उसकी फ्रेंड आने के बाद सब कुछ तबा होने लग जाता है ये इस मुवी की स्टोरिलाइन है तो चलिए इस मुवी को एस्प्रेंड करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें एक जंगल का स्पोट दिखता है जहाँ पर जुला विगरा होता है सिल्विया को आइवी की तरह ही बनना है सिल्विया को आइवी की तरह ही करेज चाहिए जब यह सब इस spot पर hangout कर रहे होते हैं तो उन्हें जोर के आवाज आती है रोड तक जब बहुशते हैं तो किसीने गाड़ी से कुट्टे को उड़ाय होते है और वो चला गया होते है यह सब बहुशते हैं तो कुट्टा तड़ब रहा है यह Sylvia से देखा नहीं जाता वो सबसे कहती है कि हमें इसे हॉस्पिटल लेकर जाना चाहिए बाकी लटके कहे रहे होते हैं कि यह पैन में है इसे हमें मार डालना चाहिए आईवी तभी एक बड़ा सा डणना लेती है और कुत्ते को मार डालती है सिल्विया को बहुत ही बुरा लगता है इसके बाद हम देखते हैं कि सिल्विया प्रिंसिपल के ओफिस में है यहाँ पर थोड़े टाइम में आईवी भी आ जाती है सिल्विया आईवी का टैटू देख रही होती है यह जो टैटू है यह ग्रेव पर आईवी का प्लान आया हुआ है इस तरह कैसे ड्रॉ किया गया है आईवी देखती है कि सिल्विया उसके टैटू में इंटरस्टेड है सिल्विया कहती है कि मुझे आईवी पसं है आईवी बोलती है कि death and life दोनों represent करते है इसके बाद सिल्विया आईवी से बुछती है कि तुम यहाँ क्यों हो चल मैं आईवी ट्रबल में आ चुकी है क्योंकि scholarship से वो इस school में पढ़ती है उसके grades अब कम आ रहे है तो इसलिए principal ने उससे बुलाया है फिर आईवी सिल्विया से बुछती है कि तुम यहाँ क्यों हो सिल्विया ने एक न्यूज चलने को call किया था और बोला था कि तुम्हारे यहाँ बॉम रखा हुआ है सब डर गए थे और बहुत inconvenience हुआ था आईवी कहती है कि तुमने ऐसा क्यों किया कि वो तो तुम्हारे डैड ही थे सिल्विया थोड़े सा शर्मिंदा हो जाती है क्योंकि अपने डैड को ही उसने threat किया था यह करने के लिए बहुत daring लगी होगी इसलिए आईवी अब उससे impress जब school छूट जाती है तो सिल्विया के फादर उससे लेने के लिए आते है सिल्विया के फादर उससे बहुत रही नाराज है वो कहते हैं तुम्हारी वज़य से 200 लोगों को हमको आफिस से बाहर निकालना पड़ा सिल्विया उन्हें सोरी कहती है पर फादर अब बहुत ही जादा गुसे में है वो कहते कि अब तुम grounded हो यानि कि Sylvia अब कभी भी बाहर नहीं जा सकती इस incidence से Sylvia के फादर का जॉब भी जा सकता है इसलिए वो और भी नाराज है ये दोनों गाड़ी में ही होते है तब ही IV आ जाती है IV इनसे lift माँगती है Sylvia grounded है तो किसी को भी help नहीं कर सकती इससे Sylvia के फादर उसे मना कर देता है Sylvia बहुत ही request करती है तो इसके बाद IV को lift देने के लिए हो मान जाते है Sylvia के फादर Sylvia से पुछती है कि इसका नाम क्या है Sylvia कहती है कि इसका नाम IV है Sylvia को Ivy का नाम नहीं पता था तो कहती ही कि Ivy है Actually में Ivy का नाम Ivy नहीं तो कुछ अलग है पर इस movie में उसका नाम हमें बताया नहीं गया है Ivy पूछती है कि Please मुझे front seat पर बैठने तो अगर वो back seat पर बैठती है तो उसे तकलिफ होती है Ivy गाड़ी में बेठकर अपने पेर डाशब्रोड पर रखती है Sylvia के फादर इसे notice करते हैं पर ignore कर देते हैं Next day Ivy और Sylvia फिर से मिलते है तो Sylvia पूछती है कि तुमारा actual name क्या है Ivy कहती है कि मेरा नाम मुझे पसंद नहीं है तुमने मुझे Ivy पुका रहा है तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है मेरी life मुझे फिर से start or करने का chance मिलता है नए नाम के साथ इसलिए Ivy को Ivy नाम ही पसंद आता है Ivy फिर Sylvia के गले में एक linkless देखती है यह blue diamond होता है यह देखकर उसे बहुत ही पसंद आता है Sylvia कहती है कि मेरे फादर ने मुझे दिया है Ivy बोलती कि तुम्हेरे फादर तुमसे बहुत ही प्यार करते होंगे Sylvia कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो मेरे actual फादर नहीं है उन्हेंने मुझे adopt किया है इसलिए उनने बुरा लग रह ओगा इसलिए उन्होंने ये मुझे बाय करकर दिया मेरी मदर एक्चुल मदर है सिल्विया कहती ही कि मेरे ओरिजिनल फादर ब्लैक थे सिल्विया के हैल्स कर लियोते है तो इसलिए ये कहती है आईवी कहती है कि मेरे फादर मुझे बहुत ही हेट करते है मैं कभी भी उनसे सही से बात नहीं करवाती है मेरे फादर किस तरह से है इनने जानने के लिए उनकी रूमे में जब गई तो मुझे बहुत सारी मैगजिन्स मिले यह अडल्ड मैगजिन्स होती है सिल्विया पुछती है क्या इसी वज़े से तुम इस तरह के कबड़े पहनती हो आईवी को उसके फादर से अटेंशन मिल सके इसी वज़े से वो इस तरह से रहती है यह दोनों बाते करते करते सिल्विया के घर तक आ जाते है यह घर बहुत ही बड़ा होता है आईवी बिलिव नहीं कर पाती सिल्विया को उसका हाउस पसंद नहीं आता वो कहती ही कि इतना बड़ा है तो यहा लोगों को में ढून नहीं पाती सिल्विया और आईवी के स्कूल में कोई بھی फ्रेंड नहीं है इससे भी बाते नहीं कर सकती पर एक दूसरे से अच्छी बाते कर रही है तो एक दोनों की friend बन जाती है Sylvia Ivy को अपने घर में invite करती है Sylvia कहती है कि मेरी mom से मैं तुम्हें नहीं मिला सकती क्योंकि उसकी जो mom है यहां मेशा बिमार रहती है Sylvia को लगता है कि उसकी mom बिमार होने का ढोंग करती है यह घर बहुत ही उचाई पर है जब दोनों balcony में आती है तो Ivy कहती है कि अगर मुझे मरना होगा तो मैं इसी height से मरूंगी मैं गिरते होक बिटेंड करूंगी कि मैं उड़ रही हू Sylvia कहती है कि मैंने भी एक बार suicide करने का try किया था उसने अपनी nurse काट ली थी तब ही Sylvia की mother वहाँ जाती है Sylvia की mother ये सुनकर हैरान होती है क्योंकि Sylvia ने कभी ये किया ही नहीं था Sylvia फिर अपनी mother को सुलाने के लिए उसके रूम में लेकर जाती है mother नाराज है और कहती है कि इस तरह के क्यों तुम बाते कर रही थी अगर तुम्हें लोगों के सामने pretend करना बढ़ रहा है तो तुम्हारे real friends है ही नहीं mother को आईवी भी पसंद नहीं आती कहती है किस तरह के लड़की से तुम friendship कर रही हो उसका character सही नहीं है तब ही आईवी वहाँ आ जाती है और Sylvia से कहती है कि मेरी वज़े से trouble हो रहा है मैं अब यहां से जाती हूँ mother को बुरा लगता है और आईवी से बात करने लग जाती है mother बुछती है कि तुम रहती कहा हो आईवी कहती है कि मेरी end के साथ रहती हूँ आईवी की mother drugist थी और इसी वज़े से वो मर गई है उसके फादर भी जेल में आते जाते रहते है इसी वज़े से अपनी end के साथ ही हूँ रहती है उसके end उसे पसंद नहीं करती फिर यह उसे वहाँ रहना पड़ता है यह दोनों बात कर रहते हैं तब इस सिल्विया के mom के oxygen mask जारा block हो जाता है यह IV लेती है और इसे unblock करती है मदर से सब लोग दूर भागते है क्योंकि वो बिमार है और यह बिमारी उन्हें ना लग जाए पर IV इस तरह से नहीं है oxygen mask का block निकालने में IV नहीं डरती सिल्विया की मदर को अब IV अच्छे लगने लग जाती है IV डेत से नहीं डरती उसे लगता है कि energy एक form से दूसरे forms में जाती है पर वो मरने से पहले बहुत सारी चीज़े करना चाती है यानि वो गरीब है पर वो गरीब नहीं मरना चाती बनने से पहले एक बड़ा सा house हो उसके पास भी गाड़ी हो यह सब वो चाती है यानि कि सिल्विया के पास जो है यही वो पाना चाती है इसके बाद सिल्विया हम से कहती है कि IV और में बहुत ही अच्छे friends बन गई और IV मेरे साथ ही रहने लग गई IV और सिल्विया बहुत जगा जाते थे और सब जगा सिल्विया ही पे करती थी सिल्विया अब IV को सब कुछ सच बताती है वो कहती है कि मेरे जो father है यह मेरे real father है और उसने suicide करने की भी कभी कोशिश नहीं की थी Ivy कहती है कि मैं समझ सकती हो तुमने ऐसा क्यों कहा होगा इसके बाद नेक सिन में हम देखते है कि पूल के पास Ivy हैंगाउट कर रही होती है तब इस सिल्विया के फादर वहा जाते है फादर अपने office के लोगों के लिए party रखने वाले है क्योंकि उन्हें अपने office के लोग को फिर से impress करना है वरना इनकी job जा सकती है सिल्विया उन्हें इसके लिए help करने वाली है तो इसी subject से आईवी उनसे बात हे करने लग जाती है बात ये करते करते आईवी फादर से कहती है कि मेरे shoes वहाँ सिला कर दो फादर से ये शोज पानी में गिर जाते हैं आईवी स्मोके का फाइदा उठाती है और कहती है कि 150 डॉलर के थे फादर इस पर कुछी पोलते नहीं और ये पैसे उसे दे देते हैं ये वैसे लेते वक्त भी सिल्विया के फादर को आईवी टीज करती है इसके बाद नेक सिन में हम देखते हैं कि सिल्विया के रूम में जब आईवी होती है तो सिल्विया को एक कौल आता है पर ये आईवी उठा लेती है जिस दिन सिल्विया के फादर की पार्टी होने वाली है उसी दिन सिल्विया के फ्रेंड उसे कही लेकर जाना चाते है यही इन्फॉर्म करने के लिए उसके फ्रेंड ने उसे कॉल किया होता है पर ये आईवी उठाती है और उन्हें कहे देती है कि सिल्विया उस दिन फ्री है आईवी को पता होता है कि उस दिन पाटी है पर फिर भी ये जान बुझ कर ये करती है सिल्विया की मदर और फादर ये दोनों हमेशा जखरते रहते है एक दिन ऐसा ही होता है तो सिल्विया बहुत ही अपसेट होकर वहाँ से चली जाती है आईवी और ये दोनों एक जगा पर बैठते हैं तो सिल्विया कहीती है कि आज मेरा स्कूल जाने का थोड़ा भी मन नहीं है तो आईवी कहती है कि चलो कही अलग जगा पर चलती है यह इसे डारेक्टली टाट्टू बलवाने के लिए लेकर आती है सिल्विया बहुती डर रही होती है क्योंकि टाट्टू नहीं बनवा सकती है अगर किसी को भी पता चला तो बहुती बड़ा बक्रेडा हो जाएगा उसकी मदर उसे पूछ सकती है कि रसोडे में कौन था मैं थी तुम थी मैं थी तुम थी कौन था आईवी उसे बोल रही होती है कि कुछ भी नहीं होगा तुम्हें करवालो सिल्विया कहती है कि तुमारे लिए तो ठीक है तुम उसी तरह की लड़की हो आईवी कोई अजिब लगता है वो गहती है कि तुम बोल क्या रही हो तुमें चैस समझती क्या हो इस बात पर इन दोनों का जगड़ा हो जाता है और सिल्विया वासे जा रही होती है जाते जाते आईवी उसे रोक लेती है, गहती है कि पैसे तो दे कर जाओ, मेरे पास थोड़े से भी पैसे नहीं है, सिल्विया उसे पैसे दे देती है और चली जाती है, दो मेरिट में फिर से वापस आ जाती है, वो कहती है कि इस पैसों में 100 डॉलर्स की एक नोट है, आईव तुम सिर्फ लेट हो तुम यह आगे चल कर बहुत ही ब्यूटिफुल लगोगी आइवी सिल्विया के बाल सहलाने लग जाती है बहुत पास आ जाती है उसे किस करती है आइवी कहती है कि मैं तुम से प्यार कर रही हूं सिल्विया को अजिब लगता है और वहाँ से वो चली जाती है इसके बाद हमें सिल्विया के फादर आफिस में दिखते है वो अपने कोवरकर से बात कर रहे होते पर बहुत ही परेशान है कोवरकर बोचता है कि तुम आज इतने परेशान क्यों हो सिल्विया की मदर बहुत ही वो मज़े करेंगे और वहाँ से जले जाएंगे और उन्हें जो डिसिजन लेना है तो इनोकरी बन रखना है या नहीं यही वो लेंगे इसे कोई भी फरक नहीं पड़ेगा रात में सिल्विया की मदर खिड़की के पास खड़ी हुई होती है उसे हमेज़ा सुसाइड के थौट्स आते रहते हैं सिल्विया खिड़की से उसे दूर निकालती है और बेड़ पर सुला देती है सिल्विया अपनी मदर से बात करने लग जाती है वो गहती है कि मुझे तुम्हारे बारे में कुछ भी पता नहीं है वो अपनी मदर को जानना चाती है बहुत सारी उसे बाते करना चाती है पर मदर विमार है तो उसे कुछ भी करनी पा रही रात में हम देखते हैं कि सिल्विया के फादर एक प्लेट लेकर उपर जाकर खा रहे होते हैं इसमें स्वीट से जो उने नहीं चलते हैं तो छुप छुप कर एक खा रहे होते हैं तब यहाँ पर आईवी आ जाती है आईवी इनका मजाग लेने लग जाती है आईवी कहती है कि मुझे तुम इस तरह से पसंद हो तुम जब डिवी पर होते हो तो एक कंट्रोल में होते हो जिस तरह से सब लोग होते हैं उस तरह से मैं तुमें तब नहीं देख पाती पर जब इस तरह से तुम होते हो तो मुझे तुम अच्छे लगते हो अपनी human side तुम और भी दिखाया करो सिल्विया के फादर के हाथ पर चोट लगी होती है ये चोट आईवी देखती है और उसे किस करकर वहाँ से चली जाती है फादर आईवी से attracted है और उनने पता है कि ये गलत है तो अपने आपकर वह कंट्रोल करते हैं इसके बात आता है पाड़ी का दिन सिल्विया अपने फादर को help करने वाली है पर सिल्विया के friends वहाँ जाते है सिल्विया कहती कि वह नहीं आ सकती पर उसके friends उसे प्रेशुराइज करते है फादर भी मना कर रहे होते है पर आईवी कहती है कि यह सब confusion मेरी वज़े से हुई है तो Sylvia के जगा पर वो अब फादर को help करने वाली है जब party start हो जाती है तो Sylvia के मदर का एक beautiful trace होता है जो आईवी पहन लेती है Sylvia के फादर जब देखते है तो उन्हें आईवी बहुत ही beautiful लगती है आईवी को compliment करते है आईवी ड्रिंक सर्व कर रही होती है Sylvia के फादर पहले अलकोलीक थे तो आप वो ड्रिंक नहीं कर सकते है पर फिर भी आईवी उन्हें ड्रंक दे देती है इस party में मदर उपर से सब देख रही होती है वो भी पहले बहुत ही मज़े करती थी सब party में आना जाना उसे पसंद था पर आप यो कुछ भी नहीं कर पाती मदर को party चलती हुई देख कर बहुत ही बुरा लगता है और decide करती है कि फिर से वो ready हो जाएगी party खतम होती है और father के वास आईवी आती है music चलाती है और dance करने लग जाती है father भी आईवी के पास आते है और उसके साथ dance करने लग जाते है इन दोनों ने एक दुसरे को हक किया है तो ये Sylvia की मदर आकर देख लीती है ये heart broken हो जाती है अपने room में चले जाती है और Sylvia के father भी उसके पास आते है ये बहुत guilty महसुस कर रहे है तो ये देर में आईवी भी आती है आईवी कहती है कि मैंने आज तुमारा dress पहना था इसलिए सब मुझे compliment कर रहे थे तुमारे husband किचन में आये तो तुम्हें याद करकर ये रो रहे थे मैंने उन्हें सहारा दिया था Sylvia के मदर को ये सच लगता है आईवी उसी drink बना कर देती है और मदर ये ही सो जाती है फादर के पास आकर आईवी जान भूज कर ग्लास किरा देती है ये उठाने के लिए फादर जुकते है और उसके लेक को किस करने लग जाते है क्योंकि अब वो बहुती ड्रंक है और अपने आपको control नहीं कर पा रहे थोड़ी देर में इन्हें realize होता है कि जो कर रहे है गलत कर रहे है और वहाँ से चले जाते है रात में जब Sylvia घर पर आती है तो उसका डॉग आईवी के साथ सोया हुआ होता है यह उसे देख कर बहुत ही जेलस मैसूस होता है आईवी सिल्विया के डॉग को snacks देती है इसे वज़े से उसका डॉग हमेशा उसके साथ रहता है next day में देखता है कि आईवी सिल्विया के मदर के कार के पास है वो अंदर बेट जाती है जब सिल्विया देखती है तो बहुत ही जेट जाती है वो कहती है कि मेरी मदर की एक कार है तुम इसमें नहीं बेट सकती है वो आईवी को दोके बास बोलती है क्योंकि उसकी मदर की कार में वो बेटी है और सिल्विया का डॉक अब आईवी के साथ ही रहता है आईवी के दिए ऐसा नहीं है तुम्हारा डॉक तो तुम्हारा ही है इन दोनों में और भी जगड़ा हो जाता है और एक दुसरे से वो competition करने लग जाती है ये डॉक को बीच में रखते है और दोनों उसे call करती है डॉक बीचारा confused होता रहता है उसे किस के पास जाना है लास्ट में आईवी डॉक को जो snack खिलाती है वो snack का आवाद्स करती है और डॉक आईवी के पास चला जाता है सिल्विया नाराज होकर वहाँ से निकल जाती है नेक्स डे स्कूल से आईवी को लेने के लिए सिल्विया के फादर आते है आईवी उस पर चीड़ी हुई है कल रात आईवी के साथ उन्हेंने कुछ भी नहीं किया इसी वज़े से आईवी अब उन पर चीड़ी हुई है ये गाड़ी में नहीं बैटती और जनने लग जाती है सिल्विया के फादर कहती है गाड़ी में बैटो उसे ओफ वोस करे होते है तो आईवी कहती है कि तुम मेरे फादर नहीं हो सिल्विया के फादर कहती है कि हाँ मैं तुम्हारा फादर नहीं हूँ इसके बाद उसके गाड़ी में बैट जाती है अब फादर कहती है कि जो भी सब हमारे बीच में हुआ था ये नहीं हो सकता आईवी कहती है कि ये तो हो चुका है फादर कहती है मैं स्टॉप कर सकता हो आईवी कहती है गाड़ी यही पर रोग दो Ivy कह रहे होती है विए उसे handle कर सकती है इसके बाद Sylvia के फादर गाड़ी जंगल में लेकर जाते है और यह दोनों एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है जब Ivy रात में घर आती है तो Sylvia को डोर open करने के लिए कहती है कहती है कि अगर तुमने मुझे इंटरे दी तो ही मैं घर में आउंगी सिल्विया भी आईवी को माफ कर देती है और उसे घर में आने देती है नेक्स डेम देखती है कि सिल्विया की मदर खिड़की पर खड़ी हुई होती है वहाँ पर आईवी आती है Ivy बोचती है कि मुझे पता है कि तुम कभी कभी suicide करने का सोचती हो मदर कहती ही कि हाँ मैं सोचती हूँ ये बोल कर Ivy डायरेक्लि सिल्विया की मदर को धक्का दे देती है ये सुन कर सिल्विया मदर की रूम में आ जाती है पर Ivy वहाँ छुप गई होती है अब मेमोरेल होता है और सिल्विया को लगता है कि उसकी मदर बहुत ही अकेली थी और उसे बहुत ही बुरा लगता है रात में सिल्विया सो नहीं पाती है तो अपनी मदर की रूम में आती है पर अपनी मदर की भेट पर अब आईवी सोई हुई है वो आयवी से बुछती है कि तुम यहाँ क्या करी हो आयवी कहती है कि तुम्हें अकेला रहना था इसे वज़े से मैं यहाँ आकर सुई हूँ सिल्वया बोलती है मेरी मदर से मुझे बहुत सारी बाते करनी थी उसे कुछ चीज़े मुझे कहने थी वो मैं नहीं कह पाई आयवे बोलती है तुम प्रिटेंड करो कि मैं ही तुम्हारी मदर हूँ और सब कुछ बोल दो सिल्विया अपनी मदर से बात करी है इसा प्रिटेंड करती है और कहती है कि तुमसे बहुत ही जिलस थी सब लोग तुम्हें बहुत ही प्रिटी मानते थे और मैं उतनी प्रिटी नहीं थी मैं इस घर में बहुत ही ओड थी वो फिर कहती है कि मैं तुमसे बहुत ही प्यार करती थी अगली दिन सिल्विया के फादर का जॉब चला जाता है यह अलकोली की है तो यह दारू पीने लग जाते है इसके बाद हम देखते हैं सिल्विया अपनी मदर के कार को वाश कर रही है यहाँ पर आईवी भी आ जाती है वो कहती है कि चलो हम तीनों राइड पर चलते है सिल्विया के मदर की अस्तियों का कलश हुआ है आईवी को सही से ड्राइव करना नहीं आता पर फिर वो ड्राइव कर ही रही हुती है जब एक कार में होते है तो आईवी एक गाना गुनगुना थी है सिल्विया को एक गाना सुनकर सस्पिशन आता है वो आईवी से पुछती है कि एक गाना तो मेरी मदर सुनती थी मेरी फादर ने स्पेशल हो उनके लिए बनवाया था ये तुम किसी गुनगुना रही हो सिल्विया की मदर सिर्फ उसके बड़े पर एक गाना लगाती है जिस सब लोग मुझे हमेशा अक्यूजी करते रहते हैं इन दोनों में फाइट होती है और इनकी गाड़ी एक जगा पर टकरा जाती है इसमें सिल्विया के सर पर चोट आती है और यह वो बेवश होकर गिर जाती है आईवी को जादा चोट नहीं आती तो सिल्विया को ड्राइवर सिट पर वो बिठाती है और पुलिस को कॉल कर देती है इसके बाद हॉस्पिटल में उसके फादर उसे मिलने के लिए आते है नरस ने फादर को कहा है कि उसके सर पर चोट आई है इसलिए वो हनुसनेट कर सकती है जब फादर सिल्विया से मिलते है तो सिल्विया के थी है कि तो डायरिकली अपनी घर पर आती है, घर पर आकर वो दीखती है, तो उसके फादर और आईवी ये दोनों एक दूसरे के साथ इंटिमेट हुए हुए है, उसकी मदर की जगा अब आईवी ने ले ली है, सिल्विया के फादर उसे नोटिस करते हैं, सिल्विया वहाँ से भाग का था, वो आईवी को छोड़ कर फे से सिल्विया को ढूनने के लिए निकल पड़ते हैं, आईवी ढूनते ढूनते घर के बाहर आ गई थी, तो गिली हो चुकी है, वो उपर जाती है, सिल्विया की मदर का गाउन पहन दिये, और फिर से वो भी घिड़की के पास आकर खड हो जाती है, सिल्विया नीचे ही छुपी होती है, वो उपर आ जाती है, खिड़की के पास आईवी को कहती है, कि मरी मदर को तुमने मारा है, आईवी कहती है कि वो मरना जाती थी, इसलिए मैंने सब किया, हम अब सब फेमिली बन सकते हैं, सिल्विया बहत ही चिड़ी होती ह उसे कहती ही कि भाड में जाओ और उसे धक्का दे दीती है आई भी नीचे गीर कर मर जाती है अब सिल्विया मूवी के लास्ट में कहती है कि वो जैसे भी थी पर मैं उसे प्यार करती थी मैं अभी भी उसे मिस करती हूँ यही पर यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा रहागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा ये बहुत सारी इस तरह की मुविज लेकर आते हैं तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटक्रिशन आइकान दबाना भी मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुविए के साथ तब तक के लिए धैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिये